हेलो दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज का जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा खास है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को कम्प्लीटली वॉच ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों जैसे जैसे डिलीवरी का समय नज़दीक आता है तो एक गर्भवती महिला को बस यही चिंता सताती है कि हम क्या करें ताकि हमारी नॉर्मल डिलीवरी हो जाए, इजीली से कम दर्द में नॉर्मल डिलीवरी हो जाए। अगर आप भी चाहती हैं कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी के काफ़ी चांसेस बने, नॉर्मल डिलीवरी हो जाए, तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में आपको बहुत सारे टिप्स भी बताए जाएंगे और कुछ ज़रूरी बातें भी बताई जाएंगी, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो का स्टार्ट करने से पहले बस छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कर लेना, और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हो ना दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और जो आपको पास में बेल आइकन दिखती है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए नॉर्मल डिलीवरी सबसे ज़्यादा बेस्ट होती है क्योंकि गर्भवती जो महिलाएं होती हैं वो बहुत जल्दी रिकवर हो जाती है। लेकिन सिजेरियन डिलीवरी की बात की जाए तो जब सिजेरियन डिलीवरी होती है उस टाइम पर आपको कुछ पता नहीं चलेगा कि कब बेबी बाहर आ गया, कब बेबी का जन्म हो गया। लेकिन बाद में सिजेरियन डिलीवरी होने के बाद में काफ़ी समस्याएं होती हैं, रिकवर होने में बहुत टाइम लगता है, परहेज भी करनी पड़ती है, उठने बैठने चलने में हर तरह से परेशानी होती है। तो कोई नहीं चाहता है कि हमारी सिजेरियन डिलीवरी से बच्चा बाहर आए। हर कोई यही चाहता है, हर प्रेग्नेंट लेडी यही चाहती है कि उसकी डिलीवरी नॉर्मल तरीके से हो जाए, माँ भी जल्दी से ठीक हो जाए, रिकवर जल्दी हो जाए। चलिए जानते हैं पहले पॉइंट के बारे में। जैसे ही आपको पता चले कि आपकी प्रेगनेंसी कंफर्म हो गई है तो शुरुआती महीनों से ही आपको एक बेस्ट डॉक्टर का चुनाव करना है। पूरी प्रेगनेंसी एक अच्छे डॉक्टर को दिखाना चाहिए, ठीक है। और उस हॉस्पिटल में आपको दिखाना है जिस हॉस्पिटल में नॉर्मल डिलीवरी ज़्यादा होती हो। इस बात का आपको पहले से ही ध्यान रखना चाहिए। दूसरी बात, आपको तनाव नहीं लेना है, स्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना है, तनाव मुक्त रहना है। देखिए क्या होता है कि आपकी डिलीवरी नज़दीक आती है तो आपको स्ट्रेस होने लगता है, लेकिन ये गलती आपको नहीं करनी है। आप भूल जाइए कि हमारी डिलीवरी होने वाली है, बिल्कुल भूल जाइए, होगा सो देखा जाएगा। लेकिन आपको बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेना है कि हमारी नॉर्मल डिलीवरी हो पाएगी या फिर नहीं, ऐसा आपको नहीं सोचना है। सिर्फ आपको अच्छा सोचना है, पॉजिटिव सोचना है। देखिए दोस्तों, अच्छा सोचने से ही अच्छा होता है। तो आपको पूरी प्रेगनेंसी स्ट्रेस से दूर रहना है, तनाव मुक्त रहना है, ठीक है। आइए जानते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। दोस्तों आपको अपने बॉडी के अंदर पानी की कमी बिल्कुल भी नहीं होने देना है। देखिए बच्चे की जो ग्रोथ होती है, बच्चा जब विकसित होता है ना पेट में, तो वो भी एक पानी की थैली में ही होता है। तो पानी की थैली में पानी की कमी हो जाने से भी आपकी नॉर्मल डिलीवरी के जो चांसेस होते हैं वो कम हो जाते हैं। तो आपको पानी कम से कम तीन से साढ़े तीन लीटर पानी आपको अवश्य ही पीना चाहिए। और नॉर्मल डिलीवरी अगर चाहती है ना आप, तो नौवें महीने से गुनगुना पानी पीना ज़रूर स्टार्ट कर दें। इससे आपकी जो मांसपेशियां होती हैं वो शिथिल हो जाती हैं, रिलैक्स हो जाती हैं और आपकी नॉर्मल डिलीवरी के जो चांसेस होते हैं वो काफ़ी हद तक बढ़ जाते हैं। तो ये काम आपको नौवें महीने में अवश्य ही करना चाहिए, ठीक है।
आइए जानते हैं और भी टिप्स के बारे में। दोस्तों, आपको नारियल पानी पीते रहना है, फ्रूट खाते रहना है और जूस भी आपको पीते रहना है, ठीक है। और अजवाइन के लड्डू खा सकती हैं, जैसे आपका नौवां महीना स्टार्ट हो जाए तो आप अजवाइन के लड्डू खा सकती हैं और ड्राई फ्रूट ले सकती हैं, नहीं तो ड्राई फ्रूट के लड्डू बना के खा सकती हैं गुनगुने दूध के साथ, तो काफ़ी हेल्प होती है आपकी नॉर्मल डिलीवरी की। तो ये चीज़ें आपको ज़रूर खानी है नौवें महीने से। और हाँ, खजूर खाना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपकी प्रेगनेंसी पूरी तरह से हेल्दी है ना, तो आप खजूर भी खा सकती हैं और ड्राई फ्रूट के लड्डू भी खा सकती हैं और अजवाइन के लड्डू भी खा सकती हैं। लेकिन अगर आपकी प्रेगनेंसी पूरी तरह से हेल्दी है तो ही आप इनका सेवन करें, ठीक है, नहीं तो डॉक्टर की सलाह से आप इनका सेवन कर सकती हैं। एक बात का दोस्तों आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि आपको पूरी प्रेगनेंसी इकट्ठा खाना खाने से बचना है। देखिए, इकट्ठा खाना खाने से क्या होता है, एकदम पेट भर के खाना खाने से क्या होता है कि आपके पेट में गैस की प्रॉब्लम हो सकती है, बच्चे को किक करने में दिक्कत हो सकती है, पेट में जलन हो सकती है, एसिडिटी हो सकती है और दस्त की समस्या भी हो सकती है। तमाम तरह की पेट संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। तो आप पूरी प्रेगनेंसी दिन में चार बार खाइए, लेकिन आपको हल्का हल्का खाना है ताकि आपका बच्चा जो है वो पेट में सही से घूम भी सके, किक अच्छे से कर सके और आपको पेट संबंधी समस्याएं ना हो, ठीक है। और आपको बाहर का तो पूरी प्रेगनेंसी बिल्कुल खाना ही नहीं है। आपका जो मन करता है वो आप घर पे बना के खाइए, लेकिन ज़्यादा तीखे मसालेदार भोजन से आपको परहेज करना है, ठीक है। और, और टेंशन तो बिल्कुल भी नहीं लेना है, बस इन्हीं बातों का ध्यान रखना है, अच्छी हेल्दी डाइट लेनी है और आप, आपको एक्टिव रहना है। पूरी प्रेगनेंसी आपको एक्टिव रहना है। हल्के छोटे मोटे जो घर के काम होते हैं वो आप कर सकती हैं। और नॉर्मल डिलीवरी के लिए आपको एक काम ज़रूर करना चाहिए, जैसे आप यूरिन पास करती है उस टाइप से आपको पोछा लगाना है, उसी टाइप से बैठकर आपको झाड़ू लगाना है। ये काम आप नौवें महीने से ज़रूर करें। आपके बच्चेदानी का जो माउथ होता है वो बहुत जल्दी खुलना स्टार्ट हो जाता है, तो ये काम आपको नौवें महीने से चालू कर देना चाहिए। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और ये भी बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं। तो तब तक के लिए take care and bye bye, जय हिंद।